फ्रेंड्स, SSC MTS का फॉर्म जो है वो आ चुका है, तो इस वीडियो में हम आपको लाइव फॉर्म फिल करके दिखाएंगे और बताएंगे कि इस फॉर्म को फिल करने के लिए आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए और SSC MTS के सिलेबस के बारे में भी हम बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिए। तो चलिए सबसे पहले हम अपने फ़ोन का गूगल ओपन कर लेते हैं। गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है सरकारी रिजल्ट। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो सबसे फर्स्ट वाला लिंक है, इस लिंक पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं सरकारी रिजल्ट लिखा हुआ है, इस पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको बहुत सारे फॉर्म्स दिख जाएंगे, इसका लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे बिहार कांस्टेबल अप्लाई ऑनलाइन। तो अगर ये फॉर्म आपने फिल नहीं किया है तो इसके इंड स्क्रीन पे आपको इसका वीडियो दिख जाएगा, वहाँ से आप देख के फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फिलहाल हम MTS की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक लिंक दिया हुआ है SSC MTS apply online. तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंपॉर्टेंट डेट्स। यहाँ पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो है इसका अप्लाई है तीस छः दो हज़ार तेईस से स्टार्ट, मतलब कल से ही इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। और इसका जो लास्ट डेट है सो इक्कीस सात दो हज़ार तेईस है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका लास्ट डेट दिया हुआ है इक्कीस सात दो हज़ार तेईस। उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर में एप्लीकेशन फ़ी देखने को मिल जाएगा। तो इसका ऑनलाइन फ़ी का फ़ी जो है वो कितना है, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए इसका फ़ी एक हंड्रेड है, मतलब वन हंड्रेड, और एससी एसटी के लिए कोई फ़ी नहीं है और महिला के लिए भी कोई फ़ी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको इसका एज लिमिट देखने को मिल जाएगा। तो इसका मिनिमम एज है अट्ठारह वर्ष और मैक्सिमम एज है पच्चीस से सत्ताईस वर्ष। उसके बाद और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे इसका पोस्ट देखने को आपको मिल जाएगा, यहाँ देख सकते हैं। तो इसमें जो MTS का पोस्ट है वो एक हज़ार एक सौ अंठानवे है और ये पोस्ट और बढ़ ही सकता है। उसके बाद हवलदार का पोस्ट तीन सौ साठ है। उसके बाद यहाँ पे आपको इसका एलिजिबिलिटी देखने को मिल जाएगा, जो इस फॉर्म को फिल करने के लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लास टेंथ, यहाँ देख सकते हैं class tenth school exam passed in any recognised board in India. आप किसी भी बोर्ड से टेंथ का एग्ज़ाम पास होना चाहिए। और उसके बाद हवलदार का फॉर्म फिल करने के लिए किसी भी बोर्ड से टेंथ का एग्ज़ाम पास होना चाहिए। उसके बाद इसका जो है मेल का सोलह सौ मीटर इन फिफ्टीन मिनट का जो है दौड़ होगा, फीमेल का एक किलोमीटर ट्वेंटी मिनट में। उसके बाद इसका हाइट है, ये सब आप पढ़ सकते हैं खुद से भी। उसके बाद चलिए हम आपको अब आगे वीडियो में बताएंगे जो फॉर्म को फिल कैसे कर सकते हैं और फॉर्म को फिल करके दिखाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पे दो ऑप्शन बने हुए हैं। फर्स्ट तो है ये अप्लाई ऑनलाइन, तो यहाँ पे क्लिक करके भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और सेकंड यहाँ पे एसएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे क्लिक करके भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके और फॉर्म को फिल करके दिखाते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट दिया हुआ है, इस पर हमें क्लिक करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं।
तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है अपना यूज़र नेम मतलब कि रजिस्ट्रेशन नंबर एसएससी के वेबसाइट पे आपने जो रजिस्ट्रेशन किया होगा वो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड फिल करना है। और अगर आपने अभी तक एसएससी के वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको यहाँ न्यू यूज़र या रजिस्टर नाउ पे क्लिक करके रजिस्टर कर लेना है। तो आप रजिस्टर कैसे कर सकते हैं इसका वीडियो आपको इंड स्क्रीन पे दिख जाएगा, तो वहाँ से आप पता कर सकते हैं और वहाँ से आप सीख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम अपना यहाँ पे यूज़र नेम मतलब कि यूज़र नंबर और उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड फिल कर दिया है और कैप्चा भी फिल कर लिया है। अब हमें सिंपली लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं लॉगिन पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सबसे ऊपर में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा। यहाँ पे मेरा नाम आ चुका है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है multi tasking non technical staff and havildar. तो इसी फॉर्म को हमें फिल करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें अप्लाई पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम अप्लाई पे क्लिक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो गया है। यहाँ पे आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम में जो भी अपना वो नाम वगैरह सब फिल किया होगा वो सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम में फिल किया होगा। तो बाकी जो आपको दिख रहा है वो सब हमें फिल करना है। तो हम एक एक करके आपको बताएंगे कि हमें क्या क्या यहाँ पे फिल करना है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो सबसे पहले हमें अपने यहाँ एग्ज़ाम सेंटर फिल कर लेना है, प्रेफरेंशियल ऑफ एग्ज़ाम सेंटर्स। तो चलिए हम वो फिल कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने सारे एग्ज़ाम सेंटर का ऑप्शन है, तो आपको जो बेटर लगे आप अपने हिसाब से वो फिल कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम अपना एग्ज़ाम सेंटर फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर फिल कर लिया। फिलहाल ये सेंटर टू भी सेलेक्ट करना है। तो फर्स्ट तो मैंने फिल कर लिया, बाकी दो एग्ज़ाम सेंटर भी मैं फिल कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एग्ज़ाम सेंटर फिल कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे सोलह नंबर में सेकंड में आप देख सकते हैं medium for computer based examination, जो आप अपने एग्ज़ाम देने का लैंग्वेज क्या रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे फिल करना है। तो आपको जो भी लैंग्वेज रखना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इंग्लिश कर रहा हूँ यहाँ पे सेलेक्ट। उसके बाद सेकंड है verify medium for computer based examination. तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए आपको कौन सा लैंग्वेज सेलेक्ट करना है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको भी मैंने इंग्लिश सेलेक्ट कर दिया है। यहाँ पे आपको जो भी सेलेक्ट करना है लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मुझे जो सूटेबल लगा वो लैंग्वेज मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए सत्रह नंबर में लिखा हुआ है whether you are an ex service man और servicing in the armed forces. अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो आपको यहाँ पे येस करना है, नहीं तो आपको यहाँ पे नो करना है। तो चलिए हम यहाँ पे सबसे पहले नो कर देते हैं।
उसके बाद ये सब आपको नहीं भरना है, देख सकते हैं इसमें आप कुछ भर नहीं सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सबसे नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं आपको ये वाला आपको फिल करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है do you have a physical limitation to write as per para 8.2 और 8.3 ऑफ द नोटिस. तो अगर आपको इसे यस करना है तो आप यस कर सकते हैं, नो करना है तो नो कर सकते हैं। मतलब आपको अगर आप फिजिकली लिखने में सुटेबल नहीं है, मतलब फिजिकली लिखने में आप सक्षम नहीं है, तो आप लिखने के लिए एक राइटर उपलब्ध करवा सकते हैं। तो अगर आपको करवाना है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो नो। तो हम इसको नो कर देते हैं। उसके बाद ये सब आपको फिल नहीं करना है, नीचे में ये फिल करना है वेयर सीइंग एज रिलैक्सेशन। आप, आपको अगर एज में छूट चाहिए तो आपको यस करना है, नहीं तो नो करना है। चलिए हम यहाँ पे नो कर लिए हैं। उसके बाद ये भी आपको फिल नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट वाइज पोस्ट देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे, यहाँ पे आपको ये फिल करना है। देख सकते हैं प्रीफरेंशियल ऑफ स्टेट, आपको मतलब अगर आपको जॉब होता है तो आपको पोस्टिंग कहाँ चाहिए ये आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो ये कैसे सेलेक्ट करना है यहाँ पे देख सकते हैं, ये जगह का नाम लिखा हुआ है और आपको इसमें नंबर फिल करना है। जैसे अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं दिल्ली हवलदार है, जैसे यहाँ देख सकते हैं दिल्ली हवलदार लिखा हुआ है, तो अगर आप दिल्ली में अपना पोस्टिंग चाहते हैं तो आपको 18 नंबर यहाँ पे लिखना होगा। अगर आप लद्दाख MTS लिखा हुआ है तो अगर आप लद्दाख में पोस्टिंग चाहते हैं तो आपको 16 नंबर यहाँ पे फिल करना होगा। ऐसे ही करके आप जितना भी चाहे यहाँ पे फिल कर सकते हैं, जितना भी स्टेट दिया हुआ है वो सब। तो चलिए हम एक एक करके ये फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना पोस्टिंग जो है वो सेलेक्ट कर लिया है। मतलब कि अगर हमें जॉब होता है तो मेरी पोस्टिंग इन सभी जगहों में से ही कहीं दी जाए, ऐसा मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। और बाकी जो बच गया है उसमें हमें यहाँ पे कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए बाकी जो बच गया उसमें हमें एक्स फिल करना है। तो चलिए हम बाकी सब बॉक्स में एक्स फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जैसे ही एक बॉक्स में एक्स फिल किया, यहाँ पे लिखा गया है are you sure you want to enter X, you can not enter any more state. तो हमें यहाँ पे सिंपली इसको ओके कर देना है। तो यहाँ पे बाकी सब में देख सकते हैं एक्स एक्स फिल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है 21 नंबर में हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो हमें इसको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपकी जो भी हाईएस्ट एजुकेशन है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम अपना हाईएस्ट एजुकेशन सेलेक्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपनी हायर एजुकेशन सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हमें details of qualifying education select करना है। तो चलिए हम इसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक है टेंथ स्टैंडर्ड का और एक है इक्विवेलेंट टू टेंथ स्टैंडर्ड। तो अगर आप टेंथ स्टैंडर्ड के समकक्ष हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है, और अगर आप टेंथ स्टैंडर्ड में हैं तो आपको टेंथ स्टैंडर्ड पे क्लिक करना है। तो चलिए हम इसको टेंथ स्टैंडर्ड कर दिए। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेटस देना है, जो आप पास्ट हैं या नहीं, तो पास्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद इसका मतलब ये हुआ कि हम टेंथ स्टैंडर्ड पास हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको टेंथ स्टैंडर्ड का परसेंटेज फिल करना है। तो चलिए हम यहाँ पे परसेंटेज फिल कर दिए। अगर आप C B S E board से हैं तो आप यहाँ पे सी जी पी एस फिल करिएगा, और अगर आप अदर बोर्ड से हैं तो अगर आपके बोर्ड में परसेंटेज होता है तो आप परसेंटेज फिल करिएगा। उसके बाद यहाँ पे है do you want to make your personal information, तो अगर अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है, अगर नहीं देना चाहते हैं तो नो करना है। तो फिलहाल मैंने इसको नो कर दिया क्योंकि ये इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। और यहाँ देख सकते हैं फ़ोटो का जो साइज़ है वो पचास के बी से बीस के बी के बीच रहना चाहिए, मतलब बीस के बी से पचास के बी के बीच। तो फ़ोटो के साइज़ को कैसे कम कर सकते हैं इसकी जानकारी भी आपको मिल जाएगी। एंड स्क्रीन पे आपको एक वीडियो दिखेगा, वो वीडियो आपको देख लेना है, या हमारे चैनल पे भी जाके आप वीडियो देख सकते हैं कि किसी भी फ़ोटो और सिग्नेचर के साइज़ को कैसे कम किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे एक आपको सिग्नेचर वाला ऑप्शन दिखेगा, तो आपको सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना है। तो चलिए सबसे पहले हम अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर देते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना फ़ोटो और सिग्नेचर जो है वो अपलोड कर दिया है। और यहाँ पे जो लिखा हुआ है whether the photograph has been taken on after twenty first April, तो इसको यस कर देना है। तो हम इसको यस कर दिए। उसके बाद हम स्क्रॉल कर लेते हैं, यहाँ पे इसको एग्री करना है, verification will be subject to authorised, इसको हमें एग्री करना है। उसके बाद हमें ये वाला कैप्चा यहाँ फिल करना है, तो मैंने कैप्चा फिल कर लिया है। ये सब करने के बाद हमें ये प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। बट इस पर क्लिक करने से पहले हम एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे जो हमने जो भी इन्फॉर्मेशन भरे हैं वो सही है या नहीं, और उसके बाद हम प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रीव्यू का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे क्लिक कर लिया, अब ये सबमिट हो रहा है फॉर्म। तो ये देख सकते हैं ये सबमिट हो चुका है और कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं जो आपने जो भी इन्फॉर्मेशन भरे हैं वो सही है या नहीं। जैसे यहाँ देख सकते हैं यहाँ सेंटर का नेम आपको दिख जाएगा, उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज आपको दिख जाएगा। तो जो भी चीज़ है आप यहाँ पे चेक कर लेंगे और देख लेंगे कि कुछ गलत है तो आप उसको सही कर सकते हैं। ये करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, आ, स्टेट लिखा है, आपका पासिंग ईयर है, रोल नंबर है और यहाँ पे आपका परसेंटेज दिख जाएगा आपको। ये सभी चेक करने के बाद आपको यहाँ सबमिट पे क्लिक करना है। तो चलिए हम इस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारा फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा, देख रहे हैं। इसके बाद हमें थोड़ा ऊपर स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है you can not edit after final submission so check all details carefully. तो आप जो यहाँ पे अगर इसको फाइनल सबमिट कर देंगे तो आप फिर इसको एडिट नहीं कर सकते हैं, तो आपको केयरफुली चेक कर लेना है। तो इसको हम चेक कर लिए हैं, अब हम इसको ओके कर देते हैं। तो ये देख रहे हैं ये सबमिट हो रहा है और ये सबमिट हो चुका है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आ गया application form is received, यहाँ पे देख सकते हैं application form is received, contest not verified, do you want to proceed your payment. तो आप इस पेमेंट को जो है प्रोसीड करना चाहते हैं, जो इस फॉर्म का फ़ी है 100, आप उसको करना चाहते हैं तो आपको सिंपली येस पे करना है, अगर नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको नो पे करना है। तो चलिए हम इसको येस कर देते हैं। देख सकते हैं इस पर क्लिक करने के बाद ये कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो गया है। तो आप इस पेमेंट को ऑनलाइन भी देना चाहते हैं या ऑफलाइन, तो यहाँ पे फ़ी पेमेंट ऑनलाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सबमिट करना है। तो चलिए हम ऑनलाइन पे क्लिक कर दिए और इसको सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने के बाद यहाँ पे दिखा रहा है आपको आ, किस चीज़ से पेमेंट करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है। यहाँ पे देख सकते हैं S B I net banking है, उसके बाद अदर नेट बैंकिंग का ऑप्शन है, उसके बाद स्टेट बैंक डेबिट कार्ड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, फिर other bank debit card, credit card, और उसके बाद आपको यहाँ सबसे नीचे में यूपीआई का ऑप्शन दिख जाएगा। तो सबसे सिंपल होता है यूपीआई, तो हम आपको यूपीआई से पे करके दिखाएंगे। तो चलिए यूपीआई पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको वीपीए वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको अपना यूपीआई आईडी क्लिक सबमिट करना है और फिर यहाँ कंफर्म पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे एक ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, तो आपको फिर यहाँ भी कंफर्म पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देख रहे हैं, ये आपके यूपीआई आईडी पे जो है एक रिक्वेस्ट गया होगा, तो आपको फ़ोन पे में या जिस भी चीज़ का आपने यूपीआई आईडी दिया है उसमें जाके और सिंपली आपको वहाँ से पे कर देना। तो चलिए हम वहाँ से जाके पे कर देते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरे फ़ोन पे में यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ गया है, तो इसको हमें सिंपली यहाँ से पे कर देना है, तो हमारा फ़ी जो है वो पे हो जाएगा। तो चलिए हम इसको पे कर देते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा जो फ़ी है वो देख सकते हैं यहाँ पे पे हो चुका है। तो चलिए हम फिर से सरकारी रिजल्ट पे जाते हैं एसएससी के वेबसाइट पे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ से हम फिर से एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। अब हम आपको पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करके दिखा देते हैं जो हमारा पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। तो इसके लिए सिंपली हमको यहाँ पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये पेमेंट स्टेटस। तो ये देख सकते हैं आप हमारा जो पेमेंट स्टेटस है वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे लिखा गया है कंप्लीट और अमाउंट हंड्रेड रुपीज़। उसके बाद सिंपली आप यहाँ से चेक कर सकते हैं जो आपका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। उसके बाद इसको प्रिंट करना है, जो हमने फॉर्म भरा है उसको प्रिंट करना है। तो इसके लिए पहले यहाँ से क्लोज़ कर लेंगे और क्लोज़ करने के बाद एक ऑप्शन यहाँ को, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रिंट वाला ऑप्शन। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। बट जब आप प्रिंट करिएगा और अगर आपको वहाँ पे प्रिंट पे आपका जो अमाउंट है, मतलब जो आपने पेमेंट किया है वो सक्सेसफुल नहीं दिखे, तो उसके लिए आपको यहाँ पे डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट पे क्लिक करके एक बार आपको चेक कर लेना है। तो चलिए हम आपको यहाँ क्लिक करके दिखा देते हैं। तो इसके लिए हमको यहाँ पे क्लिक करना है।
देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है। तो उसके बाद यहाँ पे आपको एक बार डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट पे क्लिक करके और एक बार आपको चेक कर लेना है और उसके बाद फिर से आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है। तो चलिए हम यहाँ से क्लोज़ कर लेते हैं और आपको पहले यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो, तो इसके लिए हमें सिंपली इस प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्रिंट का ऑप्शन है, तो इस पर हमें क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ फिर से प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम फिर वहाँ पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये ओपन होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ओपन हो चुका है और यहाँ पे एक डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा होगा साइड में। यहाँ पे मेरे में डाउनलोड अगेन का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि हम इसको एक बार डाउनलोड कर चुके हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक करिएगा तो ये डाउनलोड हो जाएगा और वहाँ से आप अपनी सारी जानकारी चेक कर सकते हैं कि सही सही फिल हुआ है पूरा फॉर्म या नहीं। अगर कोई गड़बड़ी है तो आपको एक सुधार का डेट दिया जाएगा, उस समय में आप जाके सुधार कर सकते हैं, मतलब इसी वेबसाइट पे आके आप सुधार कर सकते हैं। चलिए अब आपको दिखा देते हैं कि आप इसका सिलेबस कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली हमें सबसे फर्स्ट वाले पेज पे जाना है। तो चलिए हम सबसे फर्स्ट वाले पेज पे चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स हम सबसे फर्स्ट वाले पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिख जाएगा डाउनलोड सिलेबस का, तो यहाँ पे आप क्लिक करके इसका सिलेबस जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसका एग्ज़ाम का डेट आएगा और एडमिट कार्ड आएगा तो उसकी भी जानकारी हम इसी चैनल पे देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।